Hello, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। Welcome to VIDYAN PATHSHALA, make learning smart and easy. Hello, my name is Shubhashree Ghosh and I welcome you all to VIDYAN PATHSHALA. So in this video we are going to talk about Honeydew. आपके NCERT में एक बुक है जिसका नाम है Honeydew, ठीक है, क्लास 8 का है, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। Honeydew में कुछ स्टोरीज़ हैं, जो फर्स्ट चैप्टर है, सेकंड चैप्टर, ऐसे बहुत सारे स्टोरीज़ हैं, तो हम चैप्टर वाइज इसको, आ, हम इसके बारे में बात करेंगे। इसको बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए हम सारे के सारे चैप्टर्स को पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको पता ही है कि Honeydew में बहुत सारे स्टोरीज़ हैं, तो ए, हर एक स्टोरी तो एक ही वीडियो में कवर अप नहीं हो सकता, तो हम इसका अलग-अलग वीडियो लाएं, लाते रहेंगे, ठीक है। इसका सीरीज़ हम कंटिन्यू करेंगे ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाए, ठीक है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जैसा कि मैंने आपको बोला, आज हम Honeydew के जो फर्स्ट चैप्टर है the best Christmas present in the world, हम उसके स्टोरी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब वो स्टोरी भी बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो इसीलिए हम क्या, हमने क्या किया है, हमने इसको पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। हमने इसको पार्ट में डिवाइड कर दिया है कि हम इस वीडियो में इतना तक, अ, पढ़ेंगे, फिर उसका कॉम्प्रिहेंशन करेंगे, उसमें जो भी ग्लॉसरीज हैं वो भी सब देखेंगे, ठीक है। फिर, अ, अभी थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड के बारे में भी समझाऊंगी कि, कि, अ, स्टोरी का बैकग्राउंड एक्चुअली में क्या है, क्योंकि कोई भी स्टोरी आप पढ़ते हैं उसका बैकग्राउंड भी होता है, तो उस बैकग्राउंड या तो उस कॉन्टेक्स्ट को आपको जानना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। आपके बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आप अगर आंसर राइटिंग करेंगे तो उसमें से आप भी, अ, मतलब रेफरेंस के लिए दे सकेंगे, है ना। So we are going to talk about this, the best Christmas present in the world, ठीक है। तो क्रिसमस क्या है? क्रिसमस है एक, अ, फेस्टिवल जो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को हम मनाते हैं ना, अ, जीसस क्राइस्ट का बर्थडे है, तो उसी को हम बोलते हैं क्रिसमस। क्रिसमस में क्या होता है, बहुत सारे प्रेजेंट्स देते हैं हम अपने दोस्तों को, फैमिली मेम्बर्स को, ठीक है, सबको। और ये एक वर्ल्ड वाइड, अ, फेस्टिवल है, ठीक है, बहुत पुराना फेस्टिवल है, बहुत सालों से चला आ रहा है। तो ऐसे ही बहुत, मतलब बहुत अच्छे से हम इसको सेलिब्रेट करते हैं, गिफ्ट्स वगैरह देते हैं, खा-, खाना पीना होता है, अ, पार्टीज़ वगैरह होती हैं। बट, अ, एक टाइम था जब क्रिसमस इतना अच्छे से सेलिब्रेट नहीं करते थे, और वही टाइम है इस ये, ये जो हमारा आज का स्टोरी है the best Christmas present in the world, इसका बैकग्राउंड, ठीक है, ये वही टाइम है इस, इस, अ, स्टोरी का बैकग्राउंड। अब वो क्या बैकग्राउंड है, चलिए हम आगे देखते हैं।
Before you read, ठीक है, अब ये भी पार्ट आपका एनसीईआरटी में दिया हुआ है फॉर आपका बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। क्या बोल रहा है यहाँ पर, there are some dates और periods of the time in the history of the world that are so significant that everyone knows and remembers them. The story you will read mentions one such date and event, a war between British and the Germans in 1914. अब ये डेट आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि ये डेट जो है वो 1914, this was the beginning of World War One. कौन सा world, sorry, world war one, ठीक है। अब वर्ल्ड वॉर वन तो पूरा मतलब, अर्थ में ही हुआ था, पूरे वर्ल्ड में हुआ था, ठीक है, इसलिए हम इसको वर्ल्ड वॉर वन बोलते हैं। इसके दो वॉर हुए थे, वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू, ठीक है। दोनों वॉर ने पूरा दुनिया को मतलब तहस नहस कर दिया था, हिला के रख दिया था, सब कुछ मतलब सब लोगों लोग मर रहे थे, सब कुछ ख़त्म सा हो गया था, ठीक है। तो ये दोनों इवेंट हमको याद रखने बहुत ज़रूरी है। लेकिन इस चैप्टर के लिए हम जो अभी स्टोरी पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर के लिए आपको ये डेट बहुत अच्छे से याद रखना है, 1914। क्या हुआ था, वर्ल्ड वॉर वन स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अब आपको पता ही है वर्ल्ड वॉर वन में कौन-कौन से कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, कि वर्ल्ड वॉर वन का रीज़न क्या है। तो ये एक हिस्ट्री का वीडियो है नहीं, तो मैं उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँगी, ठीक है, क्योंकि वीडियो फिर बहुत लंबा हो जाएगा, हमको स्टोरी भी पढ़ना है। तो इसीलिए आपको बस इतना ख्याल रखना है कि ये वर्ल्ड वॉर वन के टाइम का है एक स्टोरी लाइन, ठीक है। और यहाँ पर क्या बोल रहा है, a war between the British and German. तो हम स्टोरी में देखेंगे, ठीक है, जिन जिन्होंने पढ़ा हुआ है इसको, उनको पता है कि ये स्टोरी लाइन जो है वो ब्रिटिश और जर्मन्स के बीच में जब लड़ाई चल रही थी उस टाइम पीरियड का है, ठीक है, स्टोरी। तो अभी हम देखेंगे कि कैसे स्टोरी मतलब एक वॉर टाइम में भी क्रिसमस प्रेजेंट कैसे मतलब इमोशंस के लिए मतलब इमोशन को अच्छे से कन्वे करता है, अच्छा लगता है, एक मैजिकल फीलिंग आता है। तो हम वो चीज़ देखेंगे अभी स्टोरी में, ठीक है। तो चलिए, सो एक चीज़ है world war one and literature, ठीक है। तो ये है वॉर लिटरेचर, एक्चुअली हम इसको वॉर लिटरेचर बोलते हैं। अब वॉर लिटरेचर हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये चैप्टर जो है वो वॉर लिटरेचर के वॉर लिटरेचर को इंक्लूड करता है। वॉर लिटरेचर क्या है, देखिए क्या बोल रहा है, world war one marked a major transformation in the world history as well as in literature, ठीक है। मतलब ये ये तो ट्रांसफॉर्म कर रहा है, किसको कर रहा है, पूरे वर्ल्ड को, वर्ल्ड के हिस्ट्री को ट्रांसफॉर्म किया है और लिटरेचर को भी इसने ट्रांसफॉर्म किया है। क्या होता था लिटरेचर में, जो पहले का मतलब वॉर से पहले के जो आ, मतलब स्टोरीज़ थे, वो पोएम्स थे या फिर कोई भी एपिक था, कुछ भी था, उसमें क्या था, हीरो को बहुत ग्लोरीफाई किया गया था, ठीक है। मतलब हीरो शाइनी आर्मर में आता है, ठीक है, सबको मारता है, अपने कंट्री को बचाता है, अपने लोगों को बचाता है, ठीक है। तो ये एक बहुत ग्लोरिफिकेशन हम बोलते हैं ना कि बहुत मतलब तेजस्वी टाइप का, कि उन उनसे तो कोई मुकाबला कर ही नहीं सकता, ठीक है। तो इस टाइप का एक इमेजरी हमको दिया जाता था बिफोर वर्ल्ड लिटरेचर, ठीक है। जैसे बहुत पुराने पुराने जो भी पोएम्स हैं वहाँ पर आपको इस तरह के वॉर हीरोज़ मिल जाएंगे, ठीक है। एक एक नाम है आपने सुना है शायद दाखिकदे का, तो उसमें भी ऐसे ही है कि वो हीरो ऐसे आर्मर में आता है, घोड़े में बैठ के सबको मारता है, ठीक है, वो कहलाता है वॉर हीरो, रेजिमेंट का हीरो कहलाता है। बट ये जो वॉर लिटरेचर है इसने सब कुछ चेंज करके रख दिया, लिटरेचर को भी, मतलब वर्ल्ड वॉर वन ने लिटरेचर को भी चेंज किया। लिटरेचर को चेंज ऐसे किया कि जो जो बैटलफील्ड में फ़ाइट कर रहे थे, ठीक है, उस टाइम में बहुत परिस्थिति ख़राब था, तो जो बैटलफील्ड में फ़ाइट कर रहे थे उनके दिमाग में एक क्वेश्चन आया कि हम क्यों लड़ रहे हैं, हम किसके लिए लड़ रहे हैं, ठीक है। ये जो ऊपर से ऑर्डर्स आ रहे हैं कि फ़ाइट करो फ़ाइट करो, तो हम किसके लिए फ़ाइट कर रहे हैं, वो वो तो ऑर्डर्स दे रहे हैं, बट हम यहाँ पर बैटल फील्ड में मर रहे हैं। सिर्फ मैं नहीं मरा, मेरे बहुत सारे दोस्त मर गए, या फिर कोई फादर बेटा दोनों अगर आर्मी में थे तो वो सारे मर गए। तो दे क्वेश्चन, ठीक है, they question the very foundation of war, ठीक है। तो ये this was the beginning of something new, तो इसी को हम बोलते हैं वॉर लिटरेचर। वो क्या दिखाते हैं, वॉर के जो फ्यूटाइलनेस होते हैं, मतलब वॉर कैसे एक हंसता खेलता इंसान को मार देता है, एक हंसता खेलता फैमिली को बर्बाद करके रख देता है, ठीक है, विदाउट एनी रीज़न। वॉर तो करने का कोई मतलब नहीं होता, फिर भी करते हैं पावर के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ है, मतलब ये क्वेश्चन कर रहे थे, तो इस ये this was the threshold of a new kind of literature, जिसको हम वॉर लिटरेचर बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए क्या है, we get to know about the factual events in history. जैसे मैंने आपको बोला कि हिस्ट्री में इसका तो पूरा, ये जो आप मैप देख रहे हैं ये वर्ल्ड वॉर वन का मैप है, तो आपको हिस्ट्री में ये पूरा uh, देखने को मिलता है कि कौन-कौन से अलाइज थे, किस किस कंट्री ने पार्टिसिपेट किया था, आपको ये हिस्ट्री में पूरा uh, मिल जाएगा। आप हिस्ट्री का कोई भी वीडियो देख लीजिए वर्ल्ड वॉर वन का, तो उसमें पूरा क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है।
So World War One not only transformed world history but also change the world politics. Politics भी चेंज किया था, क्योंकि कोई भी फाइट होता है, जैसे कि आज हमारे अ, अगर कंट्री के बीच में, कंट्रीज़ के बीच में फाइट हो तो वो पॉलिटिक्स में भी तो बहुत अ, मतलब वाइटल उसका रोल होता है ना पॉलिटिक्स का भी। तो इस पॉलिटिक्स को भी चेंज करके रख दिया था। लाइफ्स ऑफ कॉमन पीपल, अब हम हैं कॉमन पीपल, ठीक है, क्योंकि अ, हम तो प्रधानमंत्री वगैरह मतलब देश तो नहीं चलाते, बट हम कॉमन पीपल हैं, हमसे ही देश है, तो हमारा लाइफ भी चेंज होता है। क्योंकि आप अगर कोई भी वर्ल्ड वॉर वन के टाइम का कोई भी मूवी देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या ख़राब सिचुएशन थी वो उन लोगों की। वो मतलब एक अ, अ, वो है एक स्टोरी है एन फ्रैंक का, ठीक है, डायरी ऑफ एन फ्रैंक, आप उसको या तो पढ़िए या फिर उसका मूवी भी है उसको भी देखिए, ठीक है। तो मतलब बहुत उसमें पूरा रियलिटी दिखा रहा है कि वॉर में कॉमन पीपल जो साधारण इंसान थे जो, उनका क्या हश्र हुआ था, ठीक है। मतलब खा, खाना नहीं मिलता था, जॉब्स नहीं थे, जॉब्स तो छोड़ ही दीजिए, खाने को इंसानों के पास मतलब चावल नहीं थे, कुछ नहीं था, मर रहे थे, ज़िंदगी के लिए भीख मांगते थे, ठीक है, ऐसा मतलब बहुत ख़राब सिचुएशन था। फिर इकोनॉमी, अब अगर ऐसी सिचुएशन होगी, चारों तरफ बॉम्बिंग होगी, तो इकोनॉमी में भी उसका बहुत ज़्यादा फ़र्क मतलब इफेक्ट पड़ेगा, इफेक्ट दिखेगा आपको, ठीक है, एंड मेनी अदर एस्पेक्ट्स, ठीक है। This also affected the literature as it showed the brutality and futileness. अब ब्रूटैलिटी मतलब क्या होता है, जो बहुत ख़राब वे होता है, ब्रूट मतलब होता है बहुत मतलब वाइल्ड टाइप का, ठीक है। तो ब्रूटैलिटी होता है जो जो वॉर का जो वाइल्डनेस है, मतलब वॉर किस हद तक आपको तोड़ के रख देता है, पूरा देश तोड़ के रख देता है, एक इंसान मर जाते हैं, फैमिलीज भूखे रहते हैं, बच्चे मरते हैं, सब बच्चे बूढ़े किसी को नहीं छोड़ते, ठीक है। तो दिस वाज द ब्रूटैलिटी, ठीक है। बट क्यों, किसके लिए हम वॉर करें, है ना। तो ये तो जो क्यों है ये फ्यूटाइलनेस है, मतलब लाइक किसके लिए हम वॉर कर रहे हैं, इस इस वॉर का कोई मतलब ही नहीं बनता, इतने लोग मर रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा, आ, किसी को जॉब नहीं है, खाना नहीं मिल रहा है, परिवार एक दूसरे से अलग हो रहे हैं, तो दिस वाज द फ्यूटाइलनेस, ठीक है, समझ आ रहा ना आपको। So futileness of mankind for the first time, यही वॉर था जो पूरे वर्ल्ड में लड़ा गया था। पहले भी वॉर्स होते थे, like before world war one बहुत सारे वॉर्स होते थे, बट तब होता था ना कि छोटे छोटे ट्रूप्स में वॉर होते थे, जैसे कि अलेक्जेंडर छोटा छोटे ट्रूप्स में नहीं किया था उन्होंने, अलेक्जेंडर द ग्रेट ने पूरे मतलब आधे वर्ल्ड को ही कॉन्कर कर लिया था। बट तब किसी के मन में ये नहीं आया था कि हम वॉर कर क्यों रहे हैं, किसी के किसी को पावर चाहिए इसीलिए कॉमन पीपल क्यों मरे, है ना। लेकिन ये वर्ल्ड वॉर वन के टाइम से ऐसा होता था कि वर्ल्ड वॉर वन के टाइम में ना जो भी इंसान थे वो ट्रेंचेस में फाइट करते थे और वहीं पर रहते थे, ठीक है। तो वहाँ पर रहते रहते वो अपने फैमिलीज़ को याद करते थे, अपने बचपन को याद करते हुए उन्होंने बहुत सारे पोएम्स लिखे। हम आ, किसी आ, दूसरे वीडियो में मैं आपको वॉर लिटरेचर के बारे में एलाबोरेटली बताऊंगी, आ, लेकिन आज आज इतना एलाबोरेट नहीं कर सकती क्योंकि वीडियो फिर बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो वो ट्रेंचेस में ना पोएम लिखते थे, poem, poems about their emotions, poems about their family members, poems about their beloved one, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे पोएम्स हमको मिलते हैं, बहुत सारे हमको डायरीज मिलते हैं, नोट्स मिलते हैं, ठीक है। एन फ्रैंक का ही डायरी ले लीजिए, वो भी एक बहुत अच्छा आपको एग्जाम्पल है वॉर लिटरेचर का। तो फिर क्या करते हैं, तो ये pave the way of war literature, मतलब ये रास्ता कर देता वॉर लिटरेचर का। वॉर लिटरेचर मतलब आपको मैंने अभी समझाया जो भी, तो which include Siegfried Sassoon, Wilfred sorry Rupert Brooke and Wilfred Owen. तो ये कुछ नाम हैं uh, जो वॉर लिटरेचर में बहुत फेमस है, क्योंकि इन्होंने फर्स्ट हैंडेडली वॉर में पार्टिसिपेट किया था, उसके बाद वहीं से जो भी एक्सपीरियंस उनका है, ठीक है, जो भी ये ब्रुटैलिटी, फ्यूटाइलनेस, जो भी एक्सपीरियंस उनको मिला है वो उन्होंने अपने लिटरेचर में, अपने राइटिंग्स में उसको दर्शाया है, ठीक है। तो आप इन राइटर्स को भी पढ़ सकते हैं। एक विल्फ्रेड आउन का एक विल्फ्रेड आउन या फिर सिगफ्रेड ससून, दोनों में से मुझे आई I guess Siegfried Sassoon का ही है, एक पोएम है फ्यूटिलिटी, तो बहुत अच्छी पोएम है, मतलब जो बोल रहा है ना, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी पोएम है। और एक और ड्रामा है arms and the man, G B Shaw का, ठीक है। तो आप वो भी पढ़ सकते हैं रेफरेंस के लिए कि वॉर एक्चुअली में क्या बनाता है, मतलब वॉर में फाइट करना क्या होता है। तो this was the war literature, तो आप इन सबको पढ़ सकते हैं। तो फिलहाल हम देखते हैं स्टोरी के बारे में क्या है। सो हम देखते हैं माइकल मॉरपुर्गो हमारे हैं क्या ऑथर, ठीक है। माइकल मॉरपुर्गो, सर माइकल मॉरपुर्गो हमारे ऑथर हैं। उनका जन्म हुआ था फिफ्थ ऑफ अक्टूबर 1943, ठीक है। तो ये एक इंग्लिश बुक ऑथर हैं, पोएट हैं, प्ले राइट एंड लाइब्रेरिस्ट। तो प्ले राइट हम किसको बोलते हैं, जो प्लेज वगैरह लिखते हैं हम उसको प्ले राइट बोलते हैं, ठीक है। Who is known for the best best for children's novel such as war war horse. देखिए यहाँ भी वॉर हॉर्स है। मैंने बताया ना कि माइकल मॉरपुर्गो का देखिए उनका जन्म है 1943, ठीक है। तो this was the time of World War two, ठीक है। वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट हुआ था नाइन नाइनटीन हंड्रेड एंड थर्टी नाइन ऐसा कुछ। तो और ये जो वॉर का जो भी सिनेरियो है माइकल मोर, सर माइकल मॉरपुर्गो को बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। तो इसलिए उनका जो थीम होता था, चिल्ड्रन बुक ही लिखते थे, चिल्ड्रन नॉवेल्स ही लिखते थे, बट उसका थीम भी होता था कि लाइक वॉर, वॉर के टाइम में कैसा था। देखिए चिल्ड्रन बुक्स तो जो है तो वो चिल्ड्रन के लिए ही सिर्फ नहीं लिखा जाता है, वो हम अडल्ट्स के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि वो चिल्ड्रन के जो मतलब चिल्ड्रन जैसे समझते हैं उसको बहुत स्वीटली प्रेजेंट करते थे सर माइकल मोरपुर को, बट उसके तहत ना हमको बहुत बड़ा मैसेज मिलता था, ठीक है। तो इसलिए ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो क्या बोले, his work is noted for its magical story line. तो अभी हम देखेंगे इस स्टोरी uh, को पढ़ के कि मैजिकल स्टोरी लाइन कैसे है। मैजिकल स्टोरी लाइन मतलब वॉर अगर है तो उसमें तो मैजिक तो हो नहीं सकता, बट फिर भी एक स्वीट सा हमको मैसेज मिलेगा, एक स्वीट नोट में uh, वो स्टोरी ख़त्म हो रहा है, तो वो एक magical something is to us, ठीक है। तो हम देखेंगे for recurring theme such as triumph of an outsider or survival for, uh, for characters' relationship with nature and for vivid settings such as the Cornish co- uh, coast or World War One. मतलब ये सारे जो थे ये इनके थीम्स थे, ठीक है। वो सर्वाइवल के ऊपर लिखते थे, रिलेशनशिप विथ नेचर लिखते थे, ठीक है, और फिर vivid settings from World War One, ठीक है। जैसा कि ये ही जो हमारा ये जो आज का स्टोरी है वही वर्ल्ड वॉर वन के टाइम का है, जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। तो चलिए हम अभी स्टोरी को देखते हैं। तो पहले स्टोरी को देखने से पहले हम कैरेक्टर लिस्ट को देखते हैं, ठीक है। क्या है कैरेक्टर लिस्ट? सो मैं कलर चेंज कर लेती हूँ ताकि आपको देखने में ज़्यादा। तो कौन-कौन है हमारे कैरेक्टर लिस्ट में? जिम मैकफिरसन, ठीक है, कॉनी मैकफिरसन और हैं हांस वुल्फ। अब जिम मैकफिरसन है हमारे प्रोटैगनिस्ट। तो प्रोटैगनिस्ट कौन होते हैं? जो हमारे मेन लीड होते हैं उसको हम प्रोटैगनिस्ट बोलते हैं, ठीक है। सॉरी, ये थोड़ा सा समझ आ रहा होगा आपको, प्रोटैगनिस्ट, ठीक है। तो जो हमारे लीड रोल में होते हैं हम उनको प्रोटैगनिस्ट बोलते हैं। तो हमारे प्रोटैगनिस्ट है जिम मैकफिरसन। इस इन्हीं का हम देखेंगे स्टोरी में कि कैसे इनका लेटर मिलता है ऑथर को, फिर ऑथर उनके वाइफ को ढूंढते हैं, फिर उनको लेटर्स दे के आते हैं, ठीक है। तो हम देखेंगे ये सब। तो जिम मैकफिरसन क्या थे? He was the leader of English troop before joining the war. He worked in a school as a teacher. तो वो ब्रिटिश ट्रूप जो था, मैंने बोला था आपको कि ये स्टोरी बिटवीन ब्रिटेन है और जर्मनी है। तो ये जो ब्रिटेन का जो ट्रूप था, ब्रिटिश जो ट्रूप था, उसके लीडर थे जिम मैकफिरसन, ठीक है। और ये जो हांस वुल्फ हैं ये थे, सॉरी, ये थे जर्मन ट्रूप के लीडर। देखिए कैप्टन ऑफ जर्मन ट्रूप, ठीक है। तो ये दोनों दोनों अलग-अलग ट्रूप के लीडर थे, जिम मैकफिरसन और हांस वुल्फ, ठीक है। अब जिम मैकफिरसन वॉर ज्वाइनिंग से पहले ना उन वो स्कूल में पढ़ाते थे एज अ टीचर, ठीक है। और जो कॉनी मैकफिरसन है वो वाइफ ऑफ जिम मैकफिरसन है, ठीक है। कॉनी मैकफिरसन, जिम मैकफिरसन, जिम के वाइफ हैं कॉनी। और ये हांस वुल्फ हैं, मैंने आपको बताया कि ये आ, जो जर्मन ट्रूप हैं उस, उसके लीडर थे, ठीक है। दोनों के बीच में फ़ाइट हो रहा था, ब्रिटेन और जर्मन के बीच में फ़ाइट हो रहा था। तो ब्रिटेन का जो ट्रूप लीडर था वो था जिम, और जो जर्मनी का ट्रूप लीडर था वो थे हंस, ठीक है। ठीक है, तो हंस क्या थे, हंस पहले ऑर्केस्ट्रा में काम करते थे और जिम क्या करते थे, जिम पहले स्कूल में पढ़ाते एज अ टीचर, ठीक है। और कॉनी कौन है, कॉनी जिम की वाइफ है। तो आपको कैरेक्टर लिस्ट भी समझ में आ गया है। चलिए अब स्टोरी को देखते हैं, ठीक है। सो ये है आपका चैप्टर वन, देखते हैं, ठीक है। सो एक minute, I spotted it in a junk shop in Bridport. अब ब्रिडपोर्ट क्या है, ब्रिडपोर्ट एक जगह का नाम है जो इंग्लैंड में है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बोला ना कि ये वॉर बिटवीन, ये वॉर था बिटवीन ब्रिटेन एंड जर्मन। तो हम ये जो ऑथर हैं, ये आई जो है ये ऑथर हैं, ठीक है। आई मतलब यहाँ पर फर्स्ट पर्सन नैरेटिव। तो ये ऑथर जो है वो ब्रिटेन में ही थे। तो ब्रिटेन में एक जगह है ब्रिडपोर्ट, उनको वहाँ पर एक जंक शॉप मिला, ठीक है। उस जंक शॉप में उनको क्या मिला, अ रोल टॉप डेस्क। अब रोल टॉप डेस्क मतलब ये जो आप देख रहे हैं इसको हम रोल टॉप डेस्क बोलते हैं। आजकल तो सभी के घर में ऑलमोस्ट मिलता है, बट तब के टाइम में ये बहुत कॉस्टली हुआ करते थे और ज़्यादा आसानी से मिलते नहीं थे। मतलब जो भी एलिट फैमिली से बिलोंग करते थे उनके पास ऐसे फर्नीचर्स होते थे, ठीक है। तो ये है रोल टॉप डेस्क, ठीक है। The man said it was early nineteen century, मतलब यहाँ बोल रहे कि ये जो रोल टॉप डेस्क है तो जो शॉपकीपर था उन्होंने बोला कि अर्ली नाइनटीन सेंचुरी का है, मतलब पुराना है, ठीक है। एंड ओक मतलब ओक का बना है। ओक जो एक ट्री होता है ना जिसको, आ, जिसके लॉग्स के हम फर्नीचर बनाते हैं, बहुत कॉस्टली होता है वैसे। मतलब ओक मतलब वो जो पहाड़ी इलाका होता है जहाँ पर बर्फ़ बहुत ज़्यादा गिरती है वहाँ पर ओक पेड़ मिलता है, ठीक है। तो उसका ये जो लॉग है वो बहुत कॉस्टली मिलता है। तो फिर देखते हैं क्या है। आई हैड वांटेड वन, मतलब ऑथर जो हैं वो बोल रहे हैं कि I had always wanted one, मुझे एक चाहिए था, but they were far too expensive. Far too expensive मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव। मैंने बोला कि वो बहुत एक्सपेंसिव ट्री है, उसका जो लॉग मिलता है वो भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, ठीक है। This one was in a bad condition, uh, the roll top in several pieces, one leg clumsily mended, uh, scorch marks all down one side. It was going for very little money. अब उनको ये बहुत सस्ता मिल रहा था। क्यों सस्ता मिल रहा था?
क्योंकि ये बहुत बैड कंडीशन में था। यहाँ पर देखिए it was in a very bad condition, ठीक है। तो क्यों बैड कंडीशन में था? वन लेग क्लम्सली मेंडेड, वो एक पैर जैसे हम होता है ना लंगड़ाते हैं, टूट गया है वैसा था। स्कॉच मार्क्स, अब स्कॉच मार्क्स मतलब होता है बर्निंग मार्क्स, जो जले हुए दाग जो पड़ जाते हैं ना, वो कोई अगर फर्नीचर या फिर कुछ भी जल जाता है जो मार्क्स पड़ जाते हैं उसको हम स्कॉच मार्क्स बोलते हैं, ठीक है। डाउन ऑन वन साइड, एक तरफ पूरा स्कॉच मार्क्स भरा हुआ था, फिर क्लम्सली उसका लेग था, मतलब टूटा हुआ था कहीं से। So it was going for very little money, मतलब ये बहुत कम पैसे में मिल रहा था, ठीक है। I thought I could restore it, I thought I could restore it का मतलब मैंने सोचा कि मैं इसको रिपेयर कर सकता हूँ, ठीक है। मतलब इतना टूटा हुआ अगर फर्नीचर उनको कम दाम में मिल रहा है तो वो वैसे ही तो नहीं यूज़ करेंगे ना, उसको अच्छे से मेंट करके फिर यूज़ करेंगे। तो वही बोला I thought I could restore it. Restore का मतलब होता है मेंडिंग, रिपेयर करना। तो it would be a risk, a challenge, but I had to have it. मतलब बोल रहे हैं कि ये एक रिस्क है, एक चैलेंज है, बट मुझे ये चाहिए था, ठीक है। I had to have it, मुझे ये चाहिए था। I paid the man and brought it back to my work room. मैंने उस आदमी को जो शॉपकीपर था, मैंने उसको पे किया and brought it to my work room. मैंने इसको अपने वर्क रूम में लेके आया। वर्क रूम क्या होता है, जो हमारे घर में हम जैसे काम करते हैं सभी कोई, तो हमारा एक सेपरेट रूम होता है ना जहाँ पर हमको कोई डिस्टर्ब नहीं करता। अभी तो ऑनलाइन, अ, हो गया है सब कुछ, तो अभी तो वर्क रूम का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है सबके लाइफ में, है ना। तो at the back of the garage, तो एक जो गराज होते हैं वहाँ पर ज़्यादा कोई आता जाता है नहीं, तो वहाँ पर अगर वर्क रूम आप सेट करते हो तो वहीं पर, अ, रख के रख लोगे ये रोल टॉप डेस्क को। तो, अ, ऑथर ने भी वही किया। I began work on it on Christmas Eve, ठीक है। क्रिसमस ईव जो होता है, क्रिसमस के ठीक एक दिन पहले का जो, अ, शाम होता है, वो उन्होंने उस दिन को चुना था इसको ठीक करने के लिए, ठीक है। वो उस दिन से इसको ठीक करना स्टार्ट करा था। अ, एक चीज़ आपको याद रखनी है, जो आई है बार बार, जैसे यहाँ पर आई, यहाँ पर आई, ये आई मतलब ऑथर, जो नरेटर हैं हमारे, जो ऑथर हैं हमारे, वो खुद से बोल रहे हैं। जैसे कि हम डायरी लिखते हैं ना कि I did it this, I did it this today, I went, uh, to this place, तो ऐसे जैसे हम आई आई बोलते हैं first person narration, first person narration में, तो ये फर्स्ट पर्सन नरेशन है, ठीक है। तो पूरा का पूरा फर्स्ट पर्सन नरेशन में ही लिखा हुआ है, आपको बस ये याद रखना है, ठीक है। एक और चीज़ ये है हमारा ग्लॉसरी, ठीक है, जो, जो कि मैंने फिर वही एनसीईआरटी से ही उठाया है। स्पॉटेड it का मतलब होता है फाउंड it, वो स्पॉट किया था मतलब उसको मिल गया था, ऑथर को मिल गया था। स्कॉच मार्क्स मतलब मैंने बताया था बर्निंग मार्क्स होता है। Was going for, was selling for मतलब वो बेच रहा था, ठीक है, सेलिंग फॉर। रिस्टोर मतलब रिपेयर, इसको जैसे हम ठीक करते हैं ना किसी चीज़ को, अ, तो उसको हम रिपेयर बोलते हैं, रिस्टोर करना बोलते हैं, ठीक है।
So I remove the roll top completely and pulled out the drawers. Roll top जैसे कि मैंने आपको इस इमेज में दिखाया, ये था रोल टॉप, तो उन्होंने इसका पूरा रोल टॉप उठा दिया था, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, I remove the roll top completely, पूरा रोल टॉप ही उठा दिया था, and pulled out the drawers. अब ये जो आप यहाँ पर इमेज देख रहे हैं, ड्रॉर है, बहुत सारे ड्रॉर है, तीन, बहुत सारे होते हैं, तो ऐसे उन्होंने ड्रॉर्स को पुल किया, खींचा, ठीक है सर। तो the veneer had lifted almost everywhere, it looked like water damage to me. Veneer मतलब क्या होता है, यहाँ पर देखिए, वेनर मतलब होता है थिन लेयर ऑफ प्लास्टिक और decorative wood on the furniture of cheap wood. मतलब ये जो रोल टॉप डेस्क है ना, इसके ऊपर में एक प्लास्टिक का लेयर होता है जो डेकोरेटिव होता है, ठीक है, वुड का भी हो सकता है, और फर्नीचर के ऊपर में लगा रहता है, वो चीप वुड का होता है, मतलब कम, आ, उसका कॉस्ट कम होता है, ठीक है। मतलब उस पूरा जो फर्नीचर है उसको आ, क्या बोलते हैं, उसको कवर कर करके जैसे हम रखते हैं ना, तो वो कवर क्या होता है, ठीक है, उसको हम विनर बोलते हैं। क्या बोल रहे हैं, the veneer had lifted almost everywhere, मतलब ये सारी जगह से विनर उठ गया था, ठीक है। वो जो ऊपर में लेयर होता है तो वो कितना वो चीप होता है, उतना सस्ता होता है, ज़्यादा महंगा भी नहीं होता, तो वो उठ गया था, ठीक है। It looked like water damage to me, मतलब बोल रहा है कि जैसे वाटर अगर गिर गिर गया, जैसे लोहे में अगर वाटर गिर जाता है तो क्या होता है, वो रस्ट लग जाता है। तो वैसे ही अगर इस आप अगर कोई भी लकड़े का कोई भी कोई फर्नीचर को आप अगर वाटर में रख रखेंगे तो वो डैम्प करेगा, फिर उस धीरे धीरे वो डैमेज होता जाएगा। तो वैसे ही लग रहा था कि वाटर ने डैमेज किया है, ठीक है। Both fire and water had clearly taken their toll on this desk. Toll on this desk मतलब अपना पूरा काम किया था, बोला था हम बोलते हैं ना क्या उसने पूरा होमवर्क कर लिया, तो ऐसे अपना पूरा होमवर्क उन्होंने फायर किस किसने फायर और वाटर ने अपना पूरा होमवर्क इसके ऊपर कर दिया था, मतलब इसको पूरा डैमेज कर दिया था। मैंने आपको बोला कि एक तरफ से पूरा वो स्कॉच मार्क्स था, ठीक है, जो बर्निंग से होता है, और दूसरी तरफ जैसे ये विनर को पूरा वाटर ने डैमेज कर दिया था, तो ये वैसा ही लग रहा था उनको, ठीक है। फिर क्या बोल रहे हैं, The last drawer was stuck fast. I tried all I could to ease it out gently. ठीक है, मतलब बहुत बुरी तरीके से जो लास्ट ड्रॉर था वो बहुत बुरी तरीके से फंसा हुआ था, और मैंने बहुत कोशिश की कि इसको मैं जेंटली खोल सकूँ, ठीक है, मैंने जेंटली इसको पुल करके मैंने खोलने की कोशिश करी है। In the end I use brute force. मैंने पहले ही आपको ब्रूट का मतलब बोला था, ब्रूट मतलब होता है बहुत वाइल्डली फोर्स, ठीक है, वाइल्ड फोर्स।
ब्रूट मतलब होता है बहुत वाइल्ड फोर्स, मतलब अब आपने पहले जेंटली ओपन करने की कोशिश करी कोई चीज़ को, अगर नहीं हो रहा तो आप तो उसको मतलब बहुत ज़्यादा ज़ोर से खींच के खोलने की कोशिश करेंगे ना, बहुत वाइल्ड फोर्स देंगे, तो ये होता है brute force. I stuck it sharply, I struck it sharply with, uh, the side of my fist and the drawer flew open to reveal a shallow uh, shape underneath. क्या बोल रहा है, फीस्ट का मतलब होता है हाथ में जो हम मुट्ठी बनाते हैं ना उसको मुट्ठी बोलते हैं, ठीक है। I struck it sharply with the side of my fist, मतलब मैंने फीस्ट से उसके साइड को ऐसे खींचा, and the drawer flew open to reveal a shallow space underneath. वो ड्रॉर मतलब फ्लू ओपन, बहुत मतलब अचानक से खुल के एक शैलो स्पेस मिल गया उनको, ठीक है। ऑथर को एक शैलो स्पेस मिल गया, मतलब एक, अ, खाली जगह मिल गया। अंडरनीथ, अंडरनीथ मतलब नीचे, ठीक है, अंडरनीथ मतलब नीचे, एक खाली जगह मिल गया, एक सीक्रेट ड्रॉर मिला उनको। क्या मिला वो, जैसे उन्होंने एक वो ऊपर वाला ड्रॉर जोर से खींचा, उसके अंदर में उनको एक शैलो स्पेस मिला जहाँ अ, अ, नीचे वाले, अ, नीचे के हिस्से में जहाँ पर एक सीक्रेट ड्रॉर था। जैसे होता है ना, हम हमारे पर्सेस में बहुत सारे सीक्रेट, अ, अ, मतलब पाउचेस होते हैं छोटे-छोटे, जिसमें हम पैसे वगैरह रखते हैं, अ, कुछ कोई कोई लव लेटर भी रखता है, तो <laughs> ऐसे ही, तो वैसे ही उनको एक सीक्रेट ड्रॉर भी मिला, ठीक है। तो अब देखते हैं उस ड्रॉर में क्या था। There was something in there, ठीक है, कुछ था वहाँ पर, क्या था वो हम देखते हैं। I reached in and took out a small black tin box. क्या था, एक ब्लैक कलर का टिन बॉक्स था, ठीक है, एक ब्लैक कलर का टिन का बॉक्स था, ठीक है। Sellotaped on the top of it was a piece of lined note paper, ठीक है। क्या बोल रहा है कि उस बॉक्स की जो ब्लैक टिन बॉक्स मिला था उनके, उसके ऊपर ना सेलो टेप से एक नोट पेपर चिपकाया हुआ था, ठीक है। चिपका, अ, उस एक टिन का बॉक्स मिला था उनको, मान लीजिए एक ऐसा टिन का बॉक्स मिला है और उसके ऊपर ऐसे एक सेलो टेप से, जैसे हम कुछ पेपर में लिख के सेलो टेप में चिपका देते हैं ना ताकि वो पानी वगैरह से ख़राब ना हो, तो वैसे ही एक चिपका हुआ मिला था, ठीक है। एक ब्लैक कलर का बॉक्स मिला टिन का, उसके ऊपर सेलो टेप से एक नोट पेपर चिपका हुआ था। अब नोट पेपर पे क्या लिखा हुआ था देखते हैं। And written on it in shaky handwriting Jim's last letter received January 25, 1915। ठीक है, इसके ऊपर में क्या लिखा था, ये जो, अ, सेलो टेप से जो पूरा टे-, अ, के-, टेप किया हुआ था, इसके ऊपर ये लाइंस लिखे हुए थे, जेम्स लास्ट लेटर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये बहुत अच्छे से याद, याद रखना है। Jim's last letter received January 25 1915। मैंने आपको बोला 1915 का टाइम, जैसे 1914 में स्ट-, वॉर स्टार्ट हुआ था तो 1915 भी, अ, चला था ना वॉर, वॉर चला था 1918 तक, ठीक है।
चार साल तक चला हुआ था। तो ये क्लियरली आपको बोल ही रहा है कि 1915 का टाइम है जब रिसीव हुआ था। ये जिम के लेटर्स थे जो रिसीव हुआ था, मतलब लिखा उसके पहले गया था, हम अज्यूम कर लेते हैं लिखा उसके बहुत पहले गया है 1914 के अराउंड, ठीक है। उनको जनवरी ट्वेंटी फिफ्थ में ये रिसीव हुआ था, मिल गया था, ठीक है। To be buried with me when the time comes, ठीक है, मतलब बोल रहा है टू बी बरीड। बरीड करना मतलब क्या होता है, हम जैसे क्रिश्चियन ट्रेडिशन में होता है, कोई भी अगर किसी की डेथ हो जाती है तो हम उसको बरी करते हैं, मतलब ज़मीन में हम उसको दफना देते हैं। अपने अपने ट्रेडिशन के मान्यता है, रिस्पेक्ट टू एवरी ट्रेडिशन, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि बरी हो जाएगा ये लेटर मेरे साथ ही, व्हेन द टाइम कम्स, जब टाइम आएगा तब ये सारे लेटर्स जो हैं, जो जिम के लास्ट लेटर्स हैं, वो, वो सब बरी हो जाएगा। अब आप यहाँ पर समझ रहे हैं लास्ट लेटर्स मतलब, और यहाँ पर शेकी हैंड राइटिंग है, ये दोनों काफ़ी हैं आपको ये समझने के लिए कि ये वॉर के टाइम में जिम ने लिखा था। जिम वॉर में ब्रिटिश ट्रूप के लीडर थे, तो वो भी जिम वॉर में पार्टिसिपेट कर रहे थे, है ना। तो ये जो जिम्स लास्ट लेटर आपको समझाने के लिए बहुत ये, ये थोड़े बहुत चीज़ काफ़ी है कि ये जिम के लेटर्स थे जो जिम ने लिखे थे, किसको लिखे थे हम वो भी देखेंगे, ठीक है। रिसीव हुए थे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 1915 में, और शेकी हैंड राइटिंग मतलब उन्होंने वॉर के टाइम पे ये लिखा हुआ था कि अपने लास्ट लेटर जो हम कहते हैं करते हैं ना, जैसे आपने सबने बॉर्डर देखा है, बहुत अच्छी मूवी है, आप देखा नहीं तो देखना चाहिए। तो वॉर के ऊपर है, अब कोई अपने बिलवेड को याद करिए, कोई अपने वाइफ को याद कर रहा है, कोई अपने माँ को याद कर रहा है, तो उनके, उनको याद करते हुए जो हम मतलब वो लोग जो लिखते थे, पोएम्स वगैरह लिखते थे, लेटर्स वगैरह लिखते थे, कुछ डायरी लिखते थे या फिर कोई मैसेजेस लिखते थे, कुछ भी लिखते थे, वो बहुत शेकी हैंड राइटिंग मतलब बहुत ज़्यादा डरे डरे हुए से कि मैं काश मैं, मैं मतलब काश मैं मिल पाता, अब पता नहीं फिर से मिल पाऊँगा भी या नहीं, मतलब बहुत अंदर से होता है ना कि डर जाते हैं। फिर वॉर का, वॉर में अगर हैं तो मतलब आप समझ सकते हैं इट्स मतलब वे बियॉन्ड फीलिंग, ठीक है। तो आपको समझ आ रहा होगा शायद। I knew as I did it that it was wrong of me to open the box. अब किसी का पर्सनल लेटर आप देखेंगे तो आपको कॉन्शियंस तो होगा ही कि हमको बचपन से सिखाया जाता है कि किसी का चीज़ नहीं लेते, किसी का चीज़ खोल के नहीं देखते, है ना। कोई मैसेजेस है, कुछ भी है, खैर अभी तो वैसा होता नहीं, अब सब कुछ <laughs> सभी देखते हैं। लेकिन राइटर जो है, हमारे ऑथर जो है, उनको फीलिंग हो रहा था कि it was wrong of me, मतलब मैं कुछ गलत कर रहा हूँ ये बॉक्स को ओपन करके, किसी के पर्सनल चिट्ठी है इसमें तो मैं इसको ओपन करके गलत कर रहा हूँ। But curiosity got the better of my scruples, it always does. माने क्यूरियोसिटी का मतलब होता है कि जो हमारे अंदर उत्सुकता होती है, वो उत्सुकता हमको बहुत सारे काम, मतलब गंदे काम करने में भी करने से भी नहीं वो क्या बोलते हैं, नहीं हटता, ठीक है, पीछे। तो इट ऑलवेज डज. हम सबका होता है कि नहीं क्यूरियोसिटी है तो उसको करना है, करके देखना। जैसे बच्चे होते हैं ना, उनको मना करो कुछ करने के लिए तो वो बार बार वही करने जाते हैं। तो दिस वाज द क्यूरियोसिटी जिसके तहत उन्होंने वो बॉक्स ओपन किया, ठीक है। Inside the box there was a envelope, there was an envelope, एक एनवलप था। तो आपको समझ ही आ रहा होगा कि ये लास्ट लेटर्स थे, एनवलप है। The address read Mrs Jim McPherson. यहाँ आता है हमारा सेकंड कैरेक्टर। फर्स्ट कैरेक्टर ये है जिम, ठीक है, जिस, जो हमने कैरेक्टर लिस्ट में देखा था, ये है कैरेक्टर नंबर वन और ये है कैरेक्टर नंबर टू, ठीक है। ये जो मिसेस जिम मैकफिरसन है ये है हमारे कैरेक्टर नंबर टू। कौन है? कॉनी, कॉनी मैकफिरसन, ठीक है। ट्वेल्व कॉपर रिचेस ब्रिडपोर्ट डॉर्सेट, ये है पूरा एड्रेस जो वहाँ पर लिखा हुआ था। ये एड्रेस है जिम के वाइफ का। I took out the letter and unfolded it. मैंने वो लेटर बाहर निकाला और उसको अनफोल्ड किया, उसको खोला, ठीक है। It was written in pencil and dated at top December twenty six nineteen fourteen. मतलब ये दिसंबर ट्वेंटी सिक्स नाइनटीन फोर्टीन को लिखा हुआ था, पेंसिल से लिखा हुआ था। आप इतने मतलब लकी, अगर वॉर का टाइम है होता है ना, तो आप अगर पेंसिल मिल जाए वही बहुत लक होता है कि अब पेंसिल से किसी को लिख के कोई मैसेज भेजो, ठीक है। तो वो पेंसिल में लिखा हुआ था, ठीक है, उन्होंने खोल के देखा, पेंसिल में लिखा हुआ था। कितना डेट कौन सा था? दिसंबर ट्वेंटी सिक्स नाइनटीन फोर्टीन। मैंने बताया ना कि ये वॉर का टाइम था, ये पूरा का पूरा नाइनटीन फोर्टीन से लेकर सॉरी हाँ नाइनटीन फोर्टीन से लेकर नाइनटीन एटीन तक पूरा वॉर चला था, ठीक है। तो इस टाइम के बीच में ये दिसंबर ट्वेंटी सिक्स ने सिक्स में जिम ने लेटर्स लिखे थे, ठीक है। सो, इसका जो अगला पार्ट है हम दूसरे वीडियो में कंप्लीट करेंगे, ठीक है, इसके अगले वाले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो चलिए कुछ कॉम्प्रिहेंशन देख लेते हैं जो कि आपके एनसीईआरटी में ही है। What did the author find in a junk shop? तो बहुत इजी इजी सा एक क्वेश्चन है। The author found an old nineteen century roll top desk made of oak in a in the junk shop, ठीक है। ये हो गया आपका फर्स्ट कॉम्प्रिहेंशन। ये बहुत इजी सा था और क्योंकि एनसीईआरटी में था तो मैंने सोचा कि आपको ये क्वेश्चन मैं करा दूं। और इसका भी जो टेक्स्ट क्वेश्चंस हैं जो मैं खुद बनाऊंगी, मैं वो भी सीरीज़ लाती रहूँगी, ठीक है। सो सेकेंड कॉम्प्रिहेंशन ये भी एनसीईआरटी से ही है। क्या बोला है? What did what did he find in the secret drawer? उनको सीक्रेट ड्रॉर में क्या मिला था? The author found a black tin box sellotaped on the top of it was a piece of lined note paper. ठीक है, मैंने ये पूरा एनसीईआरटी से ही उठाया, मैंने खुद कुछ नहीं लिखा। ये जो था एनसीईआरटी में बुक में जो भी लाइंस है उसी से मैंने ये आंसर बनाया है, ठीक है। आप चाहें तो खुद से भी बना सकते हैं।
तो ये मैंने पूरा एनसीईआरटी से ही बनाया, ठीक है। और जैसे ये देखिए मैंने यहाँ पर वो इन्वर्टेड मार्क्स भी दिए हैं कि वो जो वहाँ पर लिखा हुआ था वही है। और ये जो है ये आपका होमवर्क है, ठीक है। What, who do you think had put it in there, ये आपका होमवर्क है। आई होप आप सबको समझ में आ गया होगा अभी तक कि किसने उस लेटर्स को टिन के डिब्बे में रखा था। तो आप सब इसको आसानी से आंसर कर सकेंगे। तो कमेंट में आप बताइए कि आ, किसने रखा था, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो के कमेंट में भी बता सकते हैं आप, इस वाले वीडियो के कमेंट में भी बता सकते हैं कि जिम के लास्ट यो, यो जो लास्ट लेटर्स थे वो किसने लिखा था, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आ रहा है। और आज हमने जितना तक पढ़ा उसका अगला सीरीज़ हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। स्टोरी को कंटिन्यू रखेंगे और उसके क्वेश्चंस भी मैं लेती रहूँगी, ठीक है। So thank you, thank you for joining us. और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और एक शेयर तो बनता है। Thank you.